लाल किताब के अनुसार यदि शुक्र पहले पच्वें, आठ्वें और दस्वे भाव में हो तो माना जाता है कि शुक्र मंदा है मंदा शुक्र सभी तरह की सुक और सुविधाओं का नाश कर देता है पत्नी से भी संबंद ठीक नहीं रहते हैं शुक्र के साथ राहू या मंगल है तो भी शुक्रमंदा हो जाता है कैसे और कब करते हैं दही इसनान जातक को प्रतिशुक्रवार को अच्छे से दही से इसनान करना चाहिए दही से सविशिद्रों को साफ करना चाहिए इसनान करने के लिए लकड़ी के पाट पर बैठें, शुक्रवार का वरत रखें और इस दिन खटाई ना खाएं क्या फाइदा होगा इससे? दही सनान करने से मंदा शुक्र उत्तम फल देगा इससे तचा रोक समाप्त हो जाता है, शुष्क तचा मुलाइम बन जाती है दही मेत्र डाल कर नहाने से आपकी संपती में बढ़ुत्री होगी ऐसा माना जाता है कि गुप्तांगों पर दही लगा कर सनान करने से गुप्त रोक समाप्त हो जाते है दहे स्नान करने से जा तक पतनी सुख और वैभाव प्राप्त करता है